ऑल राइट दोस्तों, तो स्वागत है आपका GSAP के थर्ड प्रोजेक्ट में। उम्मीद करता हूँ आपको जो पहले के दो प्रोजेक्ट्स हैं वो अच्छे से समझ आए होंगे, लेकिन समझना ही काफ़ी नहीं है, आपको उनको प्रैक्टिस भी करना है और आपको उनको बना के देखना है। अगर आप उनको बना लेते हो तो एज इंस्ट्रक्टर मेरी मेहनत सफल हो जाती है, तो प्लीज़ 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 उसको ज़रूर प्रैक्टिस करिएगा। यहाँ पर हम लोग एक बहुत प्यारा टेक्स्ट animation बनाने वाले हैं, जिसमें कुछ JavaScript के कॉन्सेप्ट यहाँ पर आपके काम में आने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं बिना किसी देरी के। यहाँ जाके आपके सामने एक फोल्डर है जिसका नाम ऑब्वियसली GSAP है, जिसके अंदर तीन फाइल्स हैं, HTML, CSS और JavaScript. That's it. HTML के अंदर मैं HTML की बॉयलर प्लेट लिख लूंगा कुछ इस तरीके से, और यहाँ जाके मुझे लिंक करना है CSS को। That's it. मुझे यहाँ जाना है नीचे और मैं यहाँ जाके script डॉट js को भी लिंक कर लूंगा। CSS के अंदर जाके आप कुछ इस तरीके से बॉयलर प्लेट लिख सकते हैं और JavaScript के अंदर जाके आप कुछ नहीं लिखेंगे। तो आपको कुछ इस तरीके का मार्कअप तैयार करना है सारे लोगों को, फिर उसके बाद हम आगे बढ़ सकते हैं, राइट। चलिए अब उसके बाद यहाँ पर हमको करना क्या है, हम लोग यहाँ जाके लिखेंगे बॉडी, और बॉडी के अंदर मैंने एक हाइट दे दी है हंड्रेड, हाइट विड्थ मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ, सॉरी। मुझे यहाँ जाके इसको देना पड़ेगा बैकग्राउंड कलर, वही सेम वन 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 दे रहा हूँ क्योंकि मैं चाहता नहीं हूँ कि आपकी आंखें खराब हो। तो आप जब देख सकते हैं यहाँ पर कि कुछ इस तरीके का दिखाई देने वाला है, ठीक है। चलिए अब इसके अंदर मेरे पास एक एच वन है जिसके अंदर लिखा हुआ है श्रेयांश ऑब्वियसली, ठीक है। और यहाँ जाके मैं कहूँगा display flex align item centre और जस्टिफाई कंटेंट सेंटर, जिससे होगा क्या कि जो भी हमारा शेरियंस लिखा हुआ था वो सेंटर में आ गया। वो ब्लैक कलर का है ना तो दिखाई नहीं देगा। तो यहाँ जाके मैं कहूँगा मेरे एच वन का फॉन्ट साइज मैंने दे दिया है लेट सपोज हंड्रेड पिक्सल्स, तो ये कुछ इस तरीके का दिखने वाला है। और मैंने जाके यूनिवर्सल सिलेक्टर के अंदर ही जाके कह दिया कलर रहेगा सारे एलिमेंट्स का व्हाइट। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। यहाँ तक तो मुझे नहीं लगता किसी को कोई दिक्कत होगी। मैं इसको थोड़ा सा जूम भी कर देता हूँ ताकि आपको ढंग से समझ आए। अब मैं चाहता हूँ जिसके अंदर टेक्स्ट animation लेके आना। कैसा वाला animation है सर? यहाँ पर मैं इस शेरियंस जो लिखा हुआ है इसके अंदर से S H E R Y N इस तरीके से कुछ वेव फॉर्म में, यहाँ पर जैसा आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा कुछ इस तरीके का एनिमेट मैं करना चाहता हूँ। बहुत प्यारा और बहुत स्लीक animation होगा, मजा आएगा आपको देख के किस तरीके से होने वाला है, ठीक है। चलिए देखते हैं। अब यहाँ जाके हमारे पास हमें मेन टारगेट क्या है इस वीडियो में, हमें करना क्या है, ये वीडियो क्यों खास है और इस वीडियो से आपको क्या सीखने मिलेगा वो जान लेते हैं। पहले मैं यहाँ से टैब नाइन को स्नूज कर देता हूँ, बहुत डिस्टर्ब कर रहा है। और सुनिए मेरी बात, हम चाहते हैं शेरियंस के अंदर जो S H E R Y E N S है एक एक करके यहाँ पर ऊपर आए और ढंग से यहाँ पर मुझे इफेक्ट दिखाई दे, ठीक है। उसके लिए मुझे इन सारे लोगों को स्पैन टैग के अंदर तोड़ना पड़ेगा। अब आपने पढ़ा है स्पैन टैग, स्पैन टैग क्या होता है। यहाँ पर आप चाहें तो एक काम कर सकते हैं छोटा सा, यहाँ जाके आप चाहें तो स्पैन टैग बना सकते हैं जिसके अंदर एस लिख दीजिए, फिर एक और स्पैन टैग बना सकते हैं जिसके अंदर एच लिख दीजिए, जो कि सही मेथड नहीं है। आप यहाँ जाके इसको नॉर्मली लिखते हैं और मैं आपको सिखाऊंगा किस तरीके से JavaScript के अंदर आप इसको तोड़ पाएंगे, ठीक है। चल सकते हैं हम आगे, बिल्कुल। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर करना क्या है। JavaScript के अंदर हम आते हैं, हमने लिंक उसको ऑलरेडी कर लिया है। और हाँ, मैं थोड़ा तेज बोलता हूँ लेकिन मैं रिपीट भी कर दूंगा बार बार, तो टेंशन बिल्कुल मत लीजिएगा।
क्या काफ़ी लोग कमेंट करेंगे फिर नीचे जाके कि भैया यार ऐसा ऐसा ऐसा। ठीक है, चलिए यहाँ देखिए स्क्रीन पे स्क्रिप्ट डॉट js के अंदर यहाँ जाके मुझे किसी भी एलिमेंट को सिलेक्ट करना है। बेसिक डॉम का फीचर है, हम जाके कहेंगे डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सिलेक्टर और यहाँ जाके मैंने सिलेक्ट कर लिया है एच वन। सिंपल, मैं कहता हूँ HTML के डॉक्यूमेंट के अंदर जाइए और वहां जाके किसी क्वेरी को यानी किसी एलिमेंट को सिलेक्ट कर लीजिए। किस एलिमेंट को सिलेक्ट करना है? एच वन। क्यों भैया एच वन? क्योंकि यहाँ पर ये मैंने एच वन के फॉर्म में लिखा है, दैट्स इट. अब मैंने यहाँ जाके इसको सिलेक्ट तो कर लिया है, मैं यहाँ जाके इसको एक वेरिएबल के अंदर लिख देता हूँ जिसका नाम है एच वन, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और अगर हम कॉन्सोल डॉट लॉग करा के देखेंगे एच वन को, तो हम यहाँ पर जाके देख सकते हैं मुझे यहाँ पर एच वन कुछ इस तरीके से कॉन्सोल पर दिखाई दे रहा होगा, आपको भी दिखाई दे रहा होगा, राइट। चलिए, तो यहाँ तक तो कोई इशू नहीं है, ये तो हमको समझ आ गया। अब यहाँ पर हमें मेन चीज़ जो करनी है वो ये है कि मैं चाहता हूँ इस एच वन के अंदर का टेक्स्ट आ जाए। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो पूरा का पूरा एच वन एलिमेंट ही आ गया। हमें करना क्या है, हमें यहाँ जाके कहना है कि एक काम कीजिए आप यहाँ पर, हम चाहते हैं कि आप एक और वेरिएबल बनाइए जिसका नाम रख रहा हूं मैं एच वन टेक्स्ट, और उसके अंदर मैं कहूंगा H one dot text content. भैया इससे क्या होता है? इससे होता यह है कि एच वन नाम का जो मेरा एलिमेंट था, जो मैंने बनाया था, जिसके अंदर मैंने क्वेरी सेलेक्टर करके एच वन को लिख दिया था, उसके अंदर जो भी टेक्स्ट कंटेंट है, टेक्स्ट कंटेंट का मतलब है जो भी उसके अंदर टेक्स्ट लिखा हुआ है वो सिलेक्ट हो जाएगा। तो जब आप यहाँ जाके एच वन टेक्स्ट को सिलेक्ट करते हैं तो अब आपको, I am sorry, अब आपको कंसोल पर सिर्फ और सिर्फ शेरियंस लिखा हुआ दिख रहा होगा। कोई एच वन टैग सेलेक्ट नहीं हुआ है, यहाँ जाके सिर्फ उसके अंदर जो टेक्स्ट लिखा हुआ था वो प्रिंट हुआ है। क्या आपको ये समझ आया? मैं फिर से समझा देता हूँ एक बार और, और मैं शॉर्टकट मेथड भी यूज करूंगा। देखिएगा, मैंने कहा डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सिलेक्टर, मैंने यहाँ जाके लिख दिया एच वन। अब ये एच वन को तो मैं इस तरीके से सिलेक्ट कर पाऊंगा और किसी वेरिएबल के अंदर स्टोर भी कर पाऊंगा, ये भी हमको पता है। मैंने इसको एक एच वन टेक्स्ट नाम के वेरिएबल के अंदर अभी डाल लिया और अगर मैंने कहूंगा एच वन टेक्स्ट को, तो यहाँ पर हमको एच वन टेक्स्ट एक एच वन के फॉर्म में दिखाई दे रहा है कुछ इस तरीके से। मैं चाहता हूँ इसके अंदर का टेक्स्ट मेरे पास आ जाए, तो मैं यहाँ जाके कहूंगा डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सेलेक्टर, और पहले जो काम हम दो स्टेप्स में कर रहे थे अब वो काम सिर्फ एक स्टेप में हो जाएगा। मैं यहाँ जाके कहूंगा dot text content. I hope आपको ये समझ आया होगा मैंने यहाँ पर क्या करा। मैंने यहाँ जाके कर लिया है उसको कुछ इस तरीके से सिलेक्ट, और आप चाहें तो ये सेम चीज दो स्टेप्स में भी कर सकते थे। आप जाके फिर यहाँ लिखते H one text dot text content और फिर यहाँ पर जाके एक वेरिएबल बनाते न्यू टेक्स्ट करके, और यहाँ जाके आप उसके अंदर लिख सकते थे। ये भी काम आसान होता हमारे लिए कुछ इस तरीके से, लेकिन हमको इतनी मेहनत क्यों करनी, हम यहाँ पे डायरेक्टली भी तो इसके आगे लिख सकते हैं टेक्स्ट कॉन्टेंट। और क्या प्रिंट होगा एच वन टेक्स्ट को जब मैं प्रिंट करूंगा तो ऑब्वियसली शेरियंस, दैट्स इट. यहाँ तक मैं उम्मीद कर रहा हूँ आपको समझ आया होगा। बहुत ज्यादा हल्का फुल्का कंटेंट है। देखिए आप अगर थर्ड वाले प्रोजेक्ट पर सीधा जंप करें तो मैं उम्मीद करके ये बैठा हूं कि आप सच में पहले के प्रोजेक्ट्स प्रैक्टिस कर चुके हैं और आपको HTML, CSS और JavaScript आता है थोड़ा बहुत, समझ पा रहे हैं ना आप लोग। मैं अपनी एंड से थोड़ा बहुत चीजों को एक्सप्लेन कर पाऊंगा, लेकिन कॉन्सेप्ट्स तो आपके क्लियर होने चाहिए साहब।
हाँ जी, तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ आप लोग यहाँ जाके डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सिलेक्टर करके डॉट डॉट टेक्स्ट कंटेंट, मेरी जबान थोड़ी अटक जाती है उसके लिए मैं सॉरी भाई, माफ कर दो, गुस्सा मत हो। यहाँ देखो डॉट टेक्स्ट कंटेंट करके आप एच वन टेक्स्ट को तो सिलेक्ट कर ही लेंगे। अब मेरे को यहाँ पर शेरियंस भी मिल रहा है। अब मुझे इस स्ट्रिंग को, क्योंकि ऑब्वियसली स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग मतलब क्या है, टेक्स्ट है, टेक्स्ट सिंपल सा वर्ड्स है, शेरियंस करके। मैं अगर इसके अंदर लिखता Sheryians Coding School, तो मुझे यहाँ पर क्या मिल रहा होता, Sheryians Coding School. समझ आ रहा है ना आप लोगों को, बढ़िया। लेकिन मुझे अभी सिर्फ शेरियंस लिखना है। अब मुझे यहाँ पर करना क्या है साहब, ये जो स्ट्रिंग मेरे पास आई है शेरियंस करके या जो भी कुछ स्ट्रिंग मेरे हाथ में आ रही है, मुझे यहाँ जाके उसको तोड़ना है। यानी कि मैं चाहता हूँ S H E R Y I A N S सब अलग-अलग हो जाए। आप समझ पा रहे हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो यहाँ जाके मैं क्या कहूँगा, मैं जाके एच वन टेक्स्ट पर एक बेसिकली, अ, JavaScript की इनबिल्ट मेथड है जिसका नाम है डॉट स्प्लिट। डॉट स्प्लिट करती क्या है, आपकी जो भी स्ट्रिंग है उसको स्प्लिट कर देती है और आप बताते हो जो भी चीज़ आप वहां पर देते हो उस चीज़ के बेसिस पे स्प्लिट करती है। जैसे अगर मैं कहता हूँ H one text dot split और ब्रैकेट्स लगा के मैंने यहाँ जाके लेट सपोज, अ, इसके अंदर मैंने लिखा हुआ है Sheryians Coding School मान लेते हैं ना, और मैंने जाके कहा कि भाई एच वन टेक्स्ट को मैं स्प्लिट करना चाहता हूँ on the basis of space, तो मैंने डबल कोट लगा के यहाँ पर स्पेस दे दी छोटी सी। तो पता है क्या होगा, जब आप यहाँ जाके एक वेरिएबल के अंदर स्प्लिटेड टेक्स्ट को लिखते हो, अगर और आप सोच रहे हो कि मैं नाम इतने बड़े-बड़े करके क्यों लिखता हूं, तो भाइयों मेरे, अपन जब दोबारा कोड को देखेंगे ना तो हमें समझ आना चाहिए कि ये मैंने क्या लिखा था यहाँ पर, समझ रहे हैं ना। आज से मान लीजिए छह महीने बाद या एक साल बाद आप अपने कोड को ही देखें और आपने नाम दिए ए बी सी डी, तो कैसे ही आपको समझ आ पाएगा, समझ रहे हैं ना। तो मैंने यहाँ जाके लिख दिया साफ साफ स्प्लिटेड टेक्स्ट, तो इससे होगा क्या कि मेरे को समझ आ जाएगा, स्प्लिटेड टेक्स्ट मिलेगा मुझे यहाँ पर। और मैंने जब कॉन्सोल डॉट लगा के स्प्लिटेड टेक्स्ट को देखा तो यहाँ मुझे मिलेगा एक अरे, और देख सकते हैं अरे के अंदर तीन एलिमेंट्स हैं, Sheryians Coding School. तो यहाँ पर जो इसकी स्पेस थी, यहाँ पर स्पेस, ये जो स्पेस थी इसके बेसिस पर इसने इसको तोड़ दिया और यहाँ पर तीन एलिमेंट्स बना दिए। आप समझ पा रहे हैं ना। अगर मैं इसके अंदर पास कर देता हूँ, मान लेते हैं, अ, ई, तो यहाँ पर मेरे सामने, अ, दो चीजें बनी, एक एस एच और एक Sheryians Coding School. अगर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, मान लेते हैं ओ, तो यहाँ जाके मेरे को मिलेगा शेरियंस सी डिंग, समझ रहे हो ना, मैं प्रोनाउंस नहीं कर रहा हूँ, लेकिन हाँ समझ में आ रहा है। डॉट स्प्लिट करता क्या है, डॉट स्प्लिट हमारी चीजों को स्प्लिट कर देता है। तो मैंने यहाँ जाके कहा है H one text dot split on the basis of space, space अभी के लिए स्पेस, और यहाँ जाके मैंने कहा है वेरिएबल, अ, मैं इसका नाम रख देता हूँ स्प्लिटेड टेक्स्ट, समझ आ ही गया होगा। और कॉन्सोल डॉट लॉग करके अगर मैंने यहाँ जाके कहा है स्प्लिटेड टेक्स्ट को, तो यहाँ पर मुझे Sheryians Coding School दिखाई दे रहा होगा अलग-अलग। अगर मैं यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखता हूँ तो मतलब क्या कि मैंने यहाँ जाके कहा डॉट स्प्लिट और ब्रैकेट्स के अंदर मैंने कुछ भी नहीं लिखा, कुछ भी नहीं, तो पता है क्या होगा यहाँ पे, होगा ये कि ये बिना किसी चीज़ के बेसिस पे स्प्लिट हो जाएगा। तो यहाँ पर जो भी कुछ लिखा था Sheryians Coding School के अंदर, हर एक लेटर शेरियंस का S H E R Y सब कुछ टूट चुका है। यहाँ तक कि इसने स्पेस तक को नहीं छोड़ा। ये देख सकते हो आप यहाँ पर स्पेस तक को इसने तोड़ दिया है। आप समझ पा रहे हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, राइट? तो यहाँ जाके मैंने कहा है H one text dot split, तो स्प्लिट हो गया on the basis of nothing. याद रखना मैं जो बोल रहा हूँ, एच वन टेक्स्ट को मैंने स्प्लिट करा on the basis of nothing, क्योंकि यहाँ पर इनके बीच में कुछ नहीं है, खाली पड़े हैं दोनों, ठीक है। और मैं यहाँ जाके Sheryians Coding School हटा देता हूँ, काफी बड़ा वर्ड हो जाएगा, तो सिर्फ शेरियंस लिखता हूँ। तो शेरियंस के अंदर नौ अक्षर है, नौ अक्षर अलग-अलग टूट चुके हैं, समझ आ ही गया होगा आपको, है ना। तो मुझे यहाँ जाके अब कोई मेहनत नहीं करनी, यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से चीजें लिखी हुई है। बढ़िया। अब स्प्लिटेड टेक्स्ट जो है वो एक अरे है, देख सकते हो आप यहाँ पर एक अरे के फॉर्म में यहाँ पर है, जिसके हर एक इंडेक्स पर एक चीज लिखी हुई है। डॉट स्प्लिट की ही एक खासियत है, जिस चीज के बेसिस पर वो तोड़ता है और हर एक एलिमेंट को एक अरे का नया एलिमेंट बना देता है। अब मुझे यहाँ जाके करना क्या है, अब मुझे यहाँ जाके ये जो स्प्लिटेड टेक्स्ट नाम का मेरा एक अरे आया है उसके ऊपर मुझे एक स्पेशल तरीके का लूप चलाना है जो कि सिर्फ और सिर्फ अरे पे काम करता है। इसका नाम है फॉर ईच, जो कि इस अरे के हर एक एलिमेंट पर चलेगा। तो मैं यहाँ जाके कहूंगा स्प्लिटेड टेक्स्ट जो मेरा अरे बना है, अभी दो मिनट पहले बनाया अपन ने H one text dot split करके, मैंने कहा है कि उसके ऊपर मैं फॉर ईच चलाऊंगा। फॉर ईच यानी कि उसके ऊपर एक लूप चलेगा, स्पेशल टाइप का अरे पे चलता है। और यहाँ पर मुझे इसके अंदर देना पड़ेगा फंक्शन। और यार भाई सब इतनी एडवांस वीडियो देखने आए हो तो ये तो पता होना ही चाहिए फॉर ईच करता क्या है। फॉर ईच एक स्पेशल तरीके का लूप है, दैट्स इट. तो जब मैं यहाँ जाके इसके फंक्शन के अंदर लिखूंगा हेलो, तो मुझे कितनी बार हेलो मिलेगा? जवाब दो जल्दी से सोच के एक बार, नौ बार। समझ आया क्यों? क्योंकि शेरियंस जो लिखा हुआ है मैंने उसके अंदर नौ अक्षर है, तो नौ एलिमेंट्स का अरे बनेगा, और नौ एलिमेंट्स का अरे बनेगा तो नौ बार चलेगा लूप, और नौ बार अगर लूप चलेगा तो नौ बार हमें हेलो मिलेगा। तो यहाँ जाके हमें नौ बार हेलो प्रिंट होता हुआ दिखाई दे रहा है। आई होप आप इसे समझोगे, राइट। तो फिर से देखते हैं एक और बार मैंने यहाँ जाके क्या कहा है। मैंने यहाँ जाके कहा splitted text dot for each, यानी उस पर मैंने स्प्लिटेड टेक्स्ट नाम का जो अरे है जो मैंने शेरियंस के अक्षर तोड़ के बनाया था वो चलेगा यहाँ पर। और मैंने यहाँ जाके कहा है कि फॉर ईच के अंदर मुझे एक फंक्शन देना पड़ता है, और इस तरीके से मैंने फंक्शन की बॉडी के अंदर अब मैं जो भी कुछ लिखूंगा वो उतनी बार चलेगा जितने अरे के अंदर एलिमेंट्स हैं। मैंने कहा कंसोल डॉट लॉग हेलो, कितनी बार चला मेरा हेलो? देख सकते हो स्क्रीन पे नौ बार, नौ बार। अगर मेरे पास यहाँ पर शेरियंस की जगह मान लेते हैं होता शेरी, शेरी में पांच अक्षर हैं, लूप कितनी बार चलेगा? पांच बार। सिंपल कहानी, समझ आ गया ना? ठीक है जी, नाइस। तो मुझे यहाँ जाके समझ आ चुका है मेरे को करना क्या है, समझ आ चुका है, मैंने इसको इस तरीके से तोड़ लिया है, ये भी समझ आ चुका है। अब मैं यहाँ पर एक वेरिएबल बनाऊंगा जिसका नाम है क्लटर। ऑलराइट, तो स्प्लिटेड टेक्स्ट हमारा एक अरे है जो कि जितने वर्ड्स थे उतने एलिमेंट्स का अरे बना है और उतनी बार यहाँ पे लूप भी चला दिया। अब मैं यहाँ पर एक वेरिएबल बनाऊंगा जिसका नाम है क्लटर, जिसकी वैल्यू इनिशियली मैंने बना के खाली छोड़ दी है। मैं समझाऊंगा आगे जाके इसका मतलब क्या है, लेकिन मैंने क्लटर को यहाँ बना के खाली छोड़ दिया है। और यहाँ जाके अगर मैं कहूँगा कंसोल डॉट लॉग हेलो, फिर से एक और बार देख लो क्या ही नुकसान हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे नौ बार हेलो चला। मैंने यहाँ जाके क्या कहा, मैंने यहाँ जाके कहा क्लटर equal to clutter is equal to clutter plus hey. अब यहाँ पर देखना क्या होगा, यहाँ पर मेरा फॉर ईच नाम का जो लूप है वो 9 बार चलेगा। तो 9 बार क्या होगा, पहली बार क्या होगा वो समझते हैं, ठीक है। पहली बार क्लटर के अंदर कुछ चीज स्टोर होने वाली है, तो क्लटर के अंदर पहली चीज क्लटर की जो डिफॉल्ट वैल्यू है यानी कि नथिंग, तो यहाँ पर नथिंग, यहाँ पर नथिंग प्लस हे हो जाएगा हे, यानी क्लटर के अंदर एक बार हे। दोबारा जब लूप चला तो क्लटर के अंदर एक बार हे ऑलरेडी है और यहाँ जाके प्लस हे हो गया तो क्लटर के अंदर दो बार हे हो गया। तीसरी बार जब लूप चला तो क्लटर के अंदर यहाँ पर आ, मैं एक बार और ड्राई रन करके बता रहा हूँ, ध्यान से समझना। क्लटर खाली पड़ा हुआ था, इनिशियली जब चलेगा तो नथिंग प्लस हे, तो यहाँ पर अपने क्लटर के अंदर स्टोर हो जाएगा हे। समझ आ गया, बहुत अच्छी बात है। अब सेकंड बार जब लूप चलेगा तो यहाँ पर अपन ने लिखा है क्लटर प्लस हे। अब क्लटर के अंदर ऑलरेडी एक बार हे आ चुका है तो मैंने यहाँ जाके लिख दिया हे। तो आप ही बता दो हे प्लस हे कितना होगा, हे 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 हे, तो यहाँ पर हे हे हो जाएगा। तो क्लटर के अंदर अब क्या स्टोर हो चुका है, हे हे, दो बार हे। अब क्लटर के अंदर अब मैंने एक और बार लूप चलाया जहां पर इसके अंदर क्लटर लिखा होता, अब क्लटर के अंदर दो बार हे है, तो यहाँ जाके मैंने लिख दिया हे हे, और हे हे प्लस हे हो जाएगा हे हे हे। समझ रहे हो, समझ रहे हो? चलो तो यहाँ जाके इसी तरीके से लूप चलेगा। तो मैं जब लूप के बाहर कॉन्सोल डॉट लॉग करके क्लटर को देखूंगा तो आपको क्या लगता है क्या प्रिंट होने चाहिए? यहाँ पर प्रिंट होगा 9 बार हे, क्योंकि 9 बार आपको यहाँ पर लूप चलता हुआ दिखा। गिन लो यार, नहीं मान रहे हो तो 1 2 3 4 9, समझ आ गया ना? बढ़िया। तो यहाँ जाके आपने क्लटर के अंदर कुछ इस तरीके से स्टोर कर ली हैं चीजें। उम्मीद करता हूँ थोड़ी बहुत तो एटलीस्ट समझ आई होंगी। क्लटर को इनिशियली खाली रखना जरूरी है, नहीं तो पता है क्या होगा? कोई मुझे जवाब दे सकता है कमेंट में? प्लीज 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 कर दो कमेंट प्लीज। पिछली दो वीडियो के तुमने टारगेट पूरे नहीं करे, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ भाई, बुरा लगा यार सच में, मजाक से हटके बहुत बुरा लगा। प्लीज टारगेट तो पूरा कर दो एटलीस्ट, ताकि सीरीज तो चलो डेली चल रही है, सीरीज में तो आपको कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, लेकिन आगे जाके आपको बहुत प्यारी प्यारी चीजें लेके आऊंगा मैं, मजाक से हटके। हमारा प्रीमियम कंटेंट है जो मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करवाने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ और बहुत ज्यादा बढ़िया तरीके से एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो प्लीज यार आप प्लीज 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 वीडियो में कमेंट कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर सकते हो, ताकि थोड़ा बहुत तो मोटिवेशन मिल सकता है हमको भी, है ना साहब। और प्रीमियम कंटेंट यहाँ पर मैं दे रहा हूँ, तो सोचो ये छोटी सी झलक है, तो प्रीमियम कंटेंट कितना बड़ा होगा। तो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं Sheryians Coding School का फ्रंट एंड डोमिनेशन कोर्स। बहुत प्यारा कोर्स है, बहुत ज्यादा प्यार से मैंने हर्ष भैया ने सबने मिलकर बनाया है, तो आपको जरूर उसको एक बार चेकआउट करना चाहिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, या फिर ऊपर कहीं पे आई बटन पे आपको दिख रहा होगा वहां पर, अ, वीडियो का लिंक, वो वीडियो जाके देख सकते हो। बहुत प्यार तरीके से आपके लिए हमने उस कोर्स को बनाया है, जरूर चेकआउट करिएगा। तो यहाँ पर क्लटर को मैंने खाली छोड़ दिया था और यहाँ पर आप देख सकते हैं अब आपको प्रिंट हुआ अनडिफाइंड हे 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 हे। आप मुझे नीचे कमेंट में बताना ध्यान से सोच समझ के कि यहाँ पर अनडिफाइंड क्यों आया है स्टार्टिंग में, ठीक है जी। चलो मैंने यहाँ जाके इसको बना के खाली छोड़ दिया, और नहीं पता तो कमेंट कर देना, नेक्स्ट वीडियो में समझा दूंगा, है ना। तो clutter is equal to clutter plus hey कुछ इस तरीके से आ जाएगा। तो यहाँ पर 9 बार हे आ चुका है। मुझे यहाँ पर 9 बार हे थोड़ी लिखना था, मुझे तो यहाँ पर लिखना था, पता है क्या, मुझे यहाँ पर लिखना था, इसके अंदर मैंने पास करा ई और यहाँ जाके मैंने ई को लिख दिया, तो पता है क्या मिलेगा आपको, शेरियंस। भैया ये क्या कर दिया आपने, ये तो हमें समझ नहीं आया, बता रहा हूं ना, देखो ना आ जाओ। मैंने कहा था splitted text dot for each और इसके अंदर क्या था फंक्शन, और यहाँ जाके मैंने इसको ओपन करा था, समझ आ रहा है। तो मैंने कहा था console dot log हे लिख देता हूँ, तो मेरे को यहाँ पर 9 बार चलता हुआ दिखा था। अब मुझे यहाँ जाके क्या कहना था, मुझे यहाँ जाके मैं इसके अंदर कुछ भी पास कर सकता हूँ। लेट सपोज मैंने इसको पास करा है, वो एक एलएम है, एलएम नाम का कोई भी वेरिएबल पास कर दिया मैंने। और जब आप एलएम को प्रिंट करोगे तो हर बार जब लूप चल रहा है आपका, तो जिस एलिमेंट पर लूप चल रहा है वो एलएम है। जैसे पहली बार लूप चलेगा तो शेरियंस का एस जो था वो एलएम है, दूसरी बार लूप चलेगा तो एच जो था वो एलएम है। तो हर बार यहाँ पर कुछ इस तरीके से, तो यहाँ पर आपको पूरी चीजें कुछ इस तरीके से आती हुई दिखाई देने लगेंगी। आ रहा है समझ में क्या कह रहा हूँ? और सेम चीज हम यहाँ पर करने वाले हैं। मैंने यहाँ जाके एक वेरिएबल बनाया था क्लटर नाम का, जिसको बना के खाली छोड़ दिया साहब अपन ने। और मुझे यहाँ जाके क्या कहना है, मुझे यहाँ जाके कहना है कि भाई साहब क्लटर, अच्छा हाँ, clutter is equal to clutter plus L M दूंगा अगर मैं, और यहाँ जाके एल, आ, क्या लिख दिया मैंने, छोड़ो, यहाँ जाके मैं कहूँगा कंसोल डॉट लॉग क्लटर, तो यहाँ जाके ये कुछ इस तरीके का दिखाई देने लगेगा। समझ आ गया होगा आपको, राइट। और यहाँ जाके अब मैंने, अ, इस तरीके से लिखने से बेटर है मैं यहाँ जाके लिख सकता हूँ प्लस इक्वल टू, तो ये भी एक शॉर्टकट तरीका है, clutter plus equal to L M, same काम करेगा, clutter is equal to clutter plus L M की तरह ही, सेम रिजल्ट भी आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे। समझ आ रहा है ना? लेकिन भैया एक बात समझ नहीं आई, पूछो क्या? अब मैं ही पूछ लेता हूँ आपकी तरफ से। यार सेलेक्ट करा, टेक्स्ट निकाला उसके अंदर का, फिर उसको स्प्लिट करा, फिर लूप चला के वापस जोड़ दी, जोड़ दिया, क्लटर के अंदर डाल दिया, तो ये क्या फायदा क्या हो गया इससे? बता रहा हूँ ना फायदा क्या हुआ, पहले देख तो लो। मैंने यहाँ जाके क्या कहना है, मुझे यहाँ जाके एक एलिमेंट को सिलेक्ट करना है जो कि मैंने लिखा है document dot query selector H one, कुछ इस तरीके से मैंने एच वन सेलेक्ट कर लिया। और एक काम कर ले रहा हूँ यार मैं, क्योंकि मैं इसको बार बार यूज़ करने ही वाला, तो मैंने यहाँ जाके एच वन कुछ इस तरीके से लिख दिया मैंने, और, और, और यहाँ जाके मैंने लिखा H one dot text content. समझ आ ही गया होगा क्या हुआ यहाँ पे, सेम तरीका जो पहले यूज़ करा था। हाँ जी, तो यहाँ तक अपने को समझ आ चुका है। अब मुझे यहाँ जाके नीचे क्या कहना है, मुझे यहाँ जाके नीचे कहना है कि मैं कहूँगा अपने H one dot inner H T M L, याद रखना टेक्स्ट कंटेंट नहीं, इनर HTML के अंदर हम जाके लिख देंगे क्या, एल एम, नहीं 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 नहीं, क्लटर। समझ आया क्या हुआ यहाँ पे? और जब आप यहाँ पर जाके देखोगे ना तो यहाँ पर आपको शेरियंस वापस लिखा हुआ दिख रहा होगा। तो भैया इसमें अलग क्या है, क्या ही हो गया, आपने इनर HTML में क्लटर डाल दिया, और क्या हो गया इसमें खास? अगर आप एलएम की जगह यहाँ पर हे लिखते तो यहाँ पर आपको क्या मिलता पता है, जहां पर आपको मिलता है हे 9 बार, लेकिन हमने यहाँ जाके क्या लिखा, हमने लिखा एलएम, तो क्लटर के अंदर ये मिल गया हमको। लेकिन फायदा क्या हुआ यहाँ तक का, ज्यादातर लोग समझ गए होंगे, है ना। चलो ठीक है, करते हैं, आ जाओ, लेट्स गो। हमने यहाँ पर एलएम के तौर पर तोड़ लिया था और यहाँ जाके क्लटर के अंदर हमने कुछ इस तरीके से शेरियंस डाल दिया था, लेकिन हमें इस तरीके से नहीं डालना था, हमें करनी थोड़ी सी कलाकारी। यहाँ पर मैं यूज करने वाला हूँ टेम्पलेट लिटरल्स का। मैंने लास्ट वीडियो में आपसे पूछा था, लास्ट टू लास्ट वीडियो में पूछा था, याद नहीं होगा आपको, कोई बात नहीं। लेकिन मैंने यहाँ जाके बनाया एक स्पैन टैग और मैंने यहाँ जाके उस स्पैन टैग को बंद भी कर दिया और यहाँ पर मैं लगाऊंगा डॉलर और यह वाले साइन लिख के मैंने इसके अंदर लिख दिया एल एम। तो अब होगा क्या, शेरियंस के अंदर जो जो भी अक्षर थे, S H E R Y I N S, ये जो भी अक्षर थे वो सब इसके अंदर आ चुके होंगे। तो जब आप यहाँ जाके देखोगे ना इसको, तो कुछ खास नहीं दिखाई देगा, बिल्कुल सेम ही तो है भैया, क्या अलग है। लेकिन जब आप यहाँ जाके देखोगे ना तब आपको दिखाई देगा। देख सकते हो यहाँ पर मेरे ऊपर आपको शेरियंस का हर एक अक्षर टूटा हुआ दिखाई दे रहा है। आई होप आपको ये समझ आया होगा किस तरीके से किया, राइट। चलिए देखते हैं करा क्या था हमने। हमने यहाँ जाके क्लटर के अंदर चीजें तोड़ तो ली थी और हमने यहाँ जाके स्पैन टैग लगा लिया, दैट्स इट, हमारा काम हो गया साहब। चलिए तो यहाँ जाके आपने इस स्टेप में ये जो पूरा काम आपने करा है, इस इन लाइनों में आपने बस एक छोटा सा काम करा है, टेक्स्ट को तोड़ा है, दैट्स इट, ठीक है। तो मैंने यहाँ जाके एक फंक्शन बना रहा हूँ जिसका नाम मैंने रखा ब्रेक दी या फिर ब्रेक टेक्स्ट कर देता हूं मैं, और यहाँ जाके मैंने इसको कुछ इस तरीके से लिख दिया। क्या है ना, कोड थोड़ा साफ सुथरा लगे तो लिखने में मजा आता है, क्यों भाई साहब, है ना। तो मैंने break the break text break the text लिख देता हूं मैं, थोड़ा सा सुनने में भी अच्छा लग रहा है, ठीक है। और मैंने ब्रेक द टेक्स्ट को कर दिया है कॉल, दैट्स इट. सेम काम पहले जैसे ही हो रहा है, बस मैंने थोड़ा सा उसको आ, कह सकते हो ऑर्डर वाइज कर दिया। ये रहा कोड भाई साहब, लिख लेना, लो वीडियो पॉज करो और जल्दी से फटाफट लिखो इसको सारे लोग, ठीक है। हाँ जी, और अगर हम यहाँ पर जाके देखेंगे ना तो हमको यहाँ पे कुछ इस तरीके से स्पैन में टूटे हुए भी दिखाई दे रहे हैं। अब सुनो ध्यान से करना क्या है, यहाँ पर आपको चलाना है अपने GSAP का animation, कैसे चलाएंगे वो भी देख लो ध्यान से। मैं यहाँ जाके कहूंगा GSAP dot from, GSAP dot from, हाँ जी, मैं किसको डायरेक्ट करूंगा, एच वन के अंदर के स्पैन को, और मैं कॉमा लगा के कहूंगा कि भाई आप वाई से आ जाओ हंड्रेड। तो देख सकते हो काम चल रहा है, यहाँ पर हो रहा है क्या animation? बिल्कुल भी नहीं भैया। ऐसा क्यों हो रहा है यार, ये काम क्यों नहीं कर रहा? दिक्कत ये होती है मेरे भाई कि ये जो मेरा एच वन के अंदर जो स्पैन है ना, स्पैन मेरा इनलाइन एलिमेंट है, और जब यहाँ पर आप वाई लिखते हो ना, ये जो आपने लिखा वाई से हंड्रेड, इसका मतलब ये है कि आप यहाँ पर लगा रहे हो transform translate Y hundred pixels. तो इसका मतलब ये है कि आपके इनलाइन एलिमेंट पे ट्रांसफॉर्म ट्रांसलेट वाई काम नहीं करेगा। तो मैं एक छोटी सी और चीज आपको बताऊंगा, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कैच है इस वीडियो का, सारे लोग ध्यान से सुनना फुल अटेंशन के साथ। मैं यहाँ जाके एच वन का कोड लिखा था मैंने हल्का फुल्का, उसके जस्ट नीचे कहूंगा एच वन के अंदर जो स्पैन है उसके अंदर मैं जाके कहूंगा कि भाई मैं आपको दे रहा हूं डिस्प्ले इनलाइन ब्लॉक। अब इससे क्या हो जाएगा भैया, इससे हो ये जाएगा कि हमारा जो स्पैन टैग है वो इनलाइन ब्लॉक हो चुका है। तो अब आप जब जाके देखोगे ना तो यहाँ पर आपको कोई animation नहीं दिख रहा। एक मिनट, ये GSAP क्यों नहीं चल रहा? GSAP इसलिए नहीं चल रहा क्योंकि सीडीएन नहीं लगाई, माफ कर दो। लेकिन हाँ ये कर लेना, एच वन के अंदर के स्पैन को इनलाइन ब्लॉक बना लेना, बस इतना काम कर लेना। और यहाँ चलो मेरे साथ जल्दी से गूगल पे, आ, ये भी पढ़ाई कर रहा है, शर्म खा लो थोड़ी सी, ये भी पढ़ाई कर रहा है, ठीक है। सुनो, मैंने यहाँ जाके लिखा GSAP सीडीएन, कर रहा है, कर रही है, जो भी है। पहली वाली वेबसाइट पे जाएंगे। अच्छा ये नहीं पता क्या करते हैं यहाँ पे, GSAP सीडीएन सर्च करते हैं साहब। पहली वेबसाइट पर जाके GSAP का सीडीएन लगाएंगे, क्योंकि बिना सीडीएन के थोड़ी ना GSAP काम करेगा। यहाँ जाके मैंने कहा कॉपी स्क्रिप्ट टैग, और यहाँ ले जाके अपनी JavaScript के जस्ट ऊपर मैंने कर दिया पेस्ट। इधर उधर कहीं मत करना, JavaScript के जस्ट ऊपर, याद से, है ना। और यहाँ ले जाके मैं लिखूंगा GSAP डॉट फ्रॉम, मैंने कहा एच वन के अंदर का स्पैन, और मैंने कह दिया यहाँ जाके वाई से आ जाओ आप सौ से।
चल रहा है बहुत बढ़िया तरीके से, बहुत बढ़िया, अच्छी बात है सब। अब यहाँ जाके मैं इसको कहूँगा भाई साहब आप ड्यूरेशन ले लो एक सेकेंड की, और मैं हल्का सा इसको डिले दूंगा क्योंकि मैं वहां तक पहुंचता हूँ कई बार खुद ही चल जाता है 0.5 सेकेंड का। समझ आ रहा है क्या हो रहा है यहाँ पे? अच्छा जी ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि भाई साहब ये जो मेरे एलिमेंट्स हैं इनकी इनिशियली जो ओपेसिटी है वो रहे 0। तो हमने क्योंकि यहाँ पर फ्रॉम लगाया ना तो 0 होगी नहीं, 0 से 1 की तरफ आएगी। तो यहाँ जाके जब आप देखोगे तो ये कुछ इस तरीके से उठता हुआ दिखाई दे रहा है। भैया ये तो हमने पहले सीख लिया था। अरे सुन तो लो पूरी बात। मुझे यहाँ जाके क्या कहना है, मुझे यहाँ जाके कहना है कि मैं अपने इस एलिमेंट को, ये जो भी मेरा एलिमेंट बना हुआ है, मैं अपने इस एलिमेंट को क्या कहना चाहता हूँ, इसको मैं कहना चाहता हूँ कि सुनो मेरे प्यारे एलिमेंट, आप पे लगाऊंगा मैं स्टैगर। याद है स्टैगर पढ़ाया था मैंने, याद आया? एक एक करके चलाता क्योंकि बहुत सारे स्पैन है, स्पैन बहुत सारे हैं ना यार, क्योंकि एक साथ चल रहे थे तो दिक्कत हो रही थी। तो यहाँ जाके मैंने 0.3 दे दिया, तो ये लो टूट गया शेरियंस। अब 100 काफी ज्यादा हो जाएगी वैल्यू, तो मैंने यहाँ जाके 50 दे दी। सही तो चल रहा है, क्या दिक्कत है इसमें, बढ़िया चल रहा है। और मैंने टाइम दे दिया 0.2 का, क्योंकि थोड़ा कम समय लेगा तो अच्छा लगेगा देखने में। लो जी आ गया टाइम, थोड़ा सा यहाँ से जाके कम कर लो 0.8। बढ़िया तो चल रहा है यार, क्या दिक्कत है इसमें, बढ़िया चल रहा है मेरे हिसाब से तो सब कुछ ठीक ठाक है। 1.5 करके देखे, बहुत बढ़िया चल रहा है, क्या दिक्कत है इसमें, बहुत बढ़िया चल रहा है। अच्छा सुनो, एक और ट्रिक बताता हूँ, ध्यान से सुनना। ये जो स्टैगर की वैल्यू है, अगर मैंने इसको लिखा है 0.15 तो ये कुछ इस तरीके से चलेगा, बढ़िया है। अगर मैं यहाँ जाके एक छोटा सा काम और करता हूँ, सुनना ध्यान से, क्या मैंने जाके कहा एच वन को बैकग्राउंड कलर रेड, देखें कैसा दिख रहा है, बढ़िया सर, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है इसमें। यहाँ जाके मैंने इसको एक प्रॉपर्टी दे दी जिसका नाम है ओवरफ्लो हिडन। तो पता है क्या होगा, जो जो भी चीजें इसके बाहर निकल रही हैं वो कुछ इस तरीके से दिखाई देंगी। और यहाँ जाके मैंने कहा है कि वाई से आप आना भाई साहब 70 से, और अब अगर मैं देखूंगा तो ये कुछ ऐसा दिख रहा है। तो भैया इसमें खास क्या है, खास ये है कि अगर मैं लाल कलर हटा दूंगा, अब देखो क्या होगा, वो जो कटा हुआ सा दिखता है ना थोड़ा सा, ध्यान से देखो, ये काफी प्यारा लगता है भाई, मुझे तो प्यारा लगता है, आपका आपका अपना अपना है सबका, लेकिन मुझे काफी प्यारा लगता है। और ये कुछ इस तरीके से चल रहा है, मुझे काफी बढ़िया लग रहा है और अच्छे से हमारा काम हो चुका है। लेकिन सिर्फ इतना करने थोड़ी आए थे, इतना करने आए थे क्या? नहीं यार, और भी चीजें करनी थी। ठीक है जी, चलो देख लो फिर जल्दी से, 40 ही कर रहा हूँ मैं इसको, ठीक है नाइस, 50 कर देते हैं। और यहाँ जाके अगर आप सुनना ध्यान से, स्टैगर की ये जो वैल्यू है इसकी जगह आप यहाँ पर इस वैल्यू को अगर माइनस में दे देते हो तो पता है क्या होगा, उल्टा चलेगा।
हाँ जी, सच में, हाँ, प्लस में देते हो वैल्यू को 0.15 तो सीधा चल रहा है, और अगर माइनस में देते हो आप इसकी वैल्यू को तो उल्टा चलेगा। समझ पा रहे हो मैं कहना क्या चाह रहा हूँ? लेकिन अब हमारे पास एक और टारगेट है साहब, हम चाहते हैं कि ये जो सारे एलिमेंट्स हैं मेरे, ये बीच से टूट जाएं। मतलब, मतलब मैं कैसे समझाऊं, देखना मैं चाहता हूं कुछ इस तरीके से animation आए, लाइक शेरियंस इधर से आ रहा है और इधर से मतलब बीच की तरफ खुलता हुआ है, यानी कि, अ, ये इस तरफ के आ रहे हैं और साथ में इस तरफ के आ रहे हैं और फिर बीच में आ रहे हैं। लाइक अभी ये क्या हो रहा है समझना, अभी हो ये रहा है कि ये जब मैं इसको चलाता हूं तो ये चल रहा है लेफ्ट टू राइट, अगर मैंने इसकी वैल्यू कर दी माइनस तो ये चल रहा है राइट टू लेफ्ट, समझ पा रहे हो आप लोग। और अगर मैं चाहता हूं यहां पर कि मैं इसको लेफ्ट टू सेंटर या right to centre, left and right to centre की तरफ आए, आप मेरे को समझना, मैं जो कहना चाह रहा हूं उसको विजुअलाइज करना, मैं चाहता हूं left to centre right to centre कुछ इस तरीके से आए। तब क्या करेंगे अपन, तो तब हमको यहाँ पर काम में आएगा लॉजिक, बहुत तगड़े लेवल का लॉजिक काम में आने वाला है साहब। हाँ जी, तो ये अपने को समझ आ चुका है किस तरीके से हम लेफ्ट टू राइट चला पा रहे हैं इसको और राइट टू लेफ्ट चला पा रहे हैं, ये भी सब कुछ क्लियर है। अब मुझे करना है सेंटर से, तो वहां पर हमको ये लॉजिक थोड़ा सा हटाना पड़ेगा और मुझे वापस से जाना पड़ेगा ब्रेक द टेक्स्ट में। और अब मैं इन दो लोगों को अलग-अलग क्लास देना चाहता हूँ, समझाता हूँ मैं कैसे। मैं यहाँ जाके इसको क्लास दे सकता हूँ, मेरी मर्जी है साहब, है ना। मैंने यहाँ जाके इसको क्लास दे दी और क्लास दे दी मैंने लेट सपोज ए मान लेते हैं। तो यहाँ जाके जब आप देखोगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा कि हर एक एलिमेंट को मैंने क्लास दी है ए। ऊपर देखना ध्यान से, क्लास क्या मिली इसको ए, लेकिन सभी को क्या मिल रही है क्लास ए। समझ आ ही रहा है अपने को। अब सुनना, जब मैं यहाँ पर फॉर ईच चलाता हूँ तो पहली वैल्यू एलएम है जो कि एलिमेंट का काम करती है। जैसे पहले वाले के लिए चल रहा है तो पहली वैल्यू एलएम, दूसरे वाले के चल रहा है दूसरे वैल्यू एलएम। यहाँ जाके कॉमा लगा के मैं आईडीएक्स पास कर रहा हूँ, ये बेसिकली काम करेगा इंडेक्स का। और जरूरी नहीं है कि आप एलएम ही लिखो, कुछ भी नाम लिख सकते हो। और जरूरी नहीं आईडीएक्स ही लिखो, आप आयोडेक्स लिख दो भाई, तुम्हारी जो मर्जी है वो लिख दो, झंडू बाम लिख दो, जो मर्जी लिख दो। और अगर मैं यहाँ जाके कॉन्सोल डॉट लॉग करके देखा आईडीएक्स को, तो यहाँ देखो क्या होगा, 0 से लेके 8 तक प्रिंट हो गया। समझ आया क्या? अच्छा ठीक है। अब स्प्लिटेड टेक्स्ट जो है वो एक तरीके का है। अब ये लॉजिकल चीज है, अगर आप बेसिक बेसिक सीखने आए थे पहले खत्म हो चुका है, थोड़ा सा आगे की तरफ जाएगा, देखना कुछ इस तरीके से यहाँ पर चल रहा है। मैं थोड़ी देर के लिए इस क्लटर को भी हटा देता हूँ, अभी के लिए छोड़ो उसको, कोई दिक्कत नहीं है, और इसको भी हटा दो, कोई दिक्कत नहीं। अभी सिर्फ यहाँ पर ये देखो आप ध्यान से, कुछ नहीं हो रहा है। आपने यहाँ जाके क्लटर कुछ नहीं बना, स्प्लिटेड टेक्स्ट है उस पर आप अरे चला रहे हो, एक एलएम होता है जो कि एलिमेंट बताता है और साथ में आईडीएक्स होता है जो कि उसका इंडेक्स बताता है। तो ये कुछ इस तरीके से चल रहा है, एस बैठा है 0 पे, एच बैठा है 1 पे, और इस तरीके से सो ऑन, और एस बैठा है 8वें नंबर पे। ये लेटर तो 9 थे, अरे 0 से गिनती शुरू हो रही है ना, इसलिए बैठा है 8वें पे, सही है, बढ़िया। अब मैं यहाँ जाके क्या कहना चाह रहा हूँ समझना, मुझे यहाँ जाके कहना है एक छोटी सी चीज और है। मैं कहता हूँ भाई console dot log splitted text जो कि एक अरे है, अ, चाहो तो ये चीज आप इस लाइन के ऊपर भी कर सकते हो, यहाँ पे भी कर सकते हो, बार बार कोई प्रिंट करना। मैं कहूँगा splitted text dot length, dot length क्या करता है सर, उसकी लेंथ बताएगा कितनी लेंथ थी, 9, तो स्प्लिटेड टेक्स्ट डॉट लेंथ करके मैंने लेंथ चेक कर ली। अब यहाँ जाके समझना, मैं क्या कहूंगा, मैं कहूंगा वेर हाफ वैल्यू नाम का एक मैंने बनाया, आ, कह सकते हो वेरिएबल, और मैं यहाँ जाके कहूंगा splitted text dot length. Half value के अंदर आंसर क्या आया, 9। बोलो हाँ। मैं कहता हूं यहां पर splitted text dot length divided by 2, क्या आया आंसर, 4.5। अच्छा जी, हाँ जी, हाँ जी, क्लियर है यहां तक, पक्का श्योर है। और यहाँ पर ये जो वैल्यू आई है वो पॉइंट में आई है। अब मुझे चाहिए नहीं ये पॉइंट में, ये मैं चाहता हूँ कंप्लीट नंबर के फॉर्म में आए, तो मैं यहाँ पर लगाऊंगा math dot floor. Math dot floor के मतलब ब्रैकेट्स के अंदर यहाँ पर मैं जो भी वैल्यू पास करता हूँ ना, उसको वो कंप्लीट एक कह सकते हो पॉइंट वैल्यू से एक कंप्लीट नंबर के फॉर्म में ट्रांसफॉर्म कर देता है। तो यहाँ पर आप देखोगे तो 4 आंसर आ गया। अच्छा जी भैया समझ तो बिल्कुल नहीं आया। अरे देखो ना, मैंने स्प्लिटेड टेक्स्ट की लेंथ पता करी कितनी आई, 9, मैंने आधा कर लिया, कितने आंसर आया 4.5। 4.5 से कैसे काम चल पाएगा अपना, आप बता दो मुझे, काम चल पाएगा क्या अपना? तो यहाँ जाके अपन उसको फ्लोर कर सकते हैं, और फ्लोर नहीं भी करना ना तो भी कोई दिक्कत नहीं है, अपन हाफ वैल्यू के उससे ही काम चलाएंगे। देखना सुनना, मैंने यहाँ जाके कहा इफ आईडीएक्स, हर बार मेरे पास इंडेक्स आ रहा था ना 0 से लेके 8 तक, मैंने कहा IDX is smaller than half value, अगर मेरा आईडीएक्स स्मॉलर है हाफ वैल्यू से तो प्रिंट कर दो एलएम। तो पता है क्या प्रिंट होगा, शेरी अकेला प्रिंट हुआ। भैया अंश क्यों नहीं प्रिंट हुआ, इयंस इयंस। तो मैंने कहा एल्स अगर ऐसा नहीं होता कॉन्सोल डॉट लॉग कर दो इयंस एलएम सॉरी। तो देखो अगर आईडीएक्स की वैल्यू हाफ वैल्यू से ज्यादा है तो एलएम प्रिंट होगा, अगर ऐसा नहीं है तो यहाँ जाके आ, लोल करके मैं लिख रहा हूं, तो देखो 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 शेरी प्रिंट हो गया था और बाकी का जो 4 अक्षर रह गए थे वो आगे साइड में जाएंगे। समझ पा रहे हो ना? अगर मैंने इसका नाम रखा होता शेरियंसा, तो यहाँ जाके बराबर बराबर बैठते, क्योंकि वो अनइवन है ना, इस वजह से वो ऐसा हो रहा है। क्लियर है क्या यहाँ तक? यहाँ तक सब कुछ क्लियर चल रहा है? मैंने क्या करा है, हाफ वैल्यू ली और उसको मैंने हाफ कर लिया, मतलब स्प्लिटेड टेक्स्ट डॉट लेंथ तो हाफ कर ली। मैंने कहा हर बार इंडेक्स मिलता है मुझे, हर बार मिलता है 0 से लेके 1 तक, तो हर बार चेक करेगा, पहली बार वैल्यू 0 है, क्या 0 छोटा है 4.5 से? अगर ऐसा है तो कॉन्सोल डॉट लॉग कर दो एलएम को, और अगर ऐसा नहीं है तो फिर एल्स में चले जाओ, और सेम चीज यहाँ पर चलती रहेगी। आया समझ में? सुनो, फिर इसके अंदर मैंने जाके क्या कहा, मैंने कहा क्लटर, अच्छा क्लटर बनाया नहीं अपन ने ऊपर, तो क्लटर बना लेते हैं अपन। मैंने यहाँ जाके कहा है कि एक मिनट रुक जाओ भाइयों, एक मिनट रुक जाओ भाइयों। मैंने कहा है कि यहाँ जाके मेरे पास एक वेरिएबल है क्लटर नाम का, जो कि बना के मैंने खाली छोड़ दिया। इन दोनों को मैं एक साथ लिख देता हूँ ताकि आपको देखने में थोड़ी आसानी हो। ये रहा आपका सिंपल सा कोड साहब, क्लटर को मैंने बना के खाली छोड़ा है। यहाँ जाके मैं कहूँगा clutter plus equal to clutter plus equal to वही सेम चीज बैकटिक।
एल एम ऐसा डायरेक्टली नहीं लिखा जाता, पाप चढ़ता है सीधा अपने को, कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पर आप देख सकते हो क्या हुआ है, यहाँ पर क्लटर के अंदर यहाँ पर स्पैन के तौर पर ये आ चुका है और सेम चीज मैंने जो यहाँ पर करी थी वही सेम चीज यहाँ पर करूंगा। समझ आया क्या हुआ यहाँ पर? और अगर मैं आगे जाके इसी फंक्शन के अंदर ही आपको एक चीज़ और लिखनी है भाइयों, वो क्या है कि अगर आप कंसोल डॉट लॉग करके अपने क्लटर को अभी देखोगे ना अगर, तो क्लटर कुछ ऐसा दिख रहा है, हर एक एलिमेंट स्पैन में है, सिंपल है ना। और मैं यहाँ जाके कहूँगा कि H one dot inner H T M L, अरे ये क्या दिक्कत है, one dot inner H T M L is equal to clutter. तो भैया इसमें क्या ही खास कर लिया आपने, हर एक एलिमेंट तो स्पैन के फॉर्म में टूटा है, लेकिन अब मेरे पास हाथ में वो है पावर, पावर है मेरे पास, जैसे कि मैं इसको जाके कुछ और क्लास दे सकता हूँ। तो मैंने यहाँ जाके इसको क्लास दे दी, मान लेते हैं ए, और मैंने अगले वाले को क्लास दे दी, मान लेते हैं बी। ए और बी में मत देना, थोड़ा ऐसा नाम लिखना जो तुम्हें सही से समझ आए, ठीक है, दे सकते हो, नहीं तो चाहो तो बहुत छोटी चीज़ है ये तो। और अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पर आप ऊपर देखो ध्यान से, शुरुआत के पांच एलिमेंट्स को क्लास मिली है ए और बाद के पांच एलिमेंट्स को क्लास मिली है बी। आई होप आप ये समझे होगे किस तरीके से हो रहा है, समझ पा रहे हो ना यहाँ पर क्या हो गया। आपने यहाँ जाके अपनी हाफ वैल्यू निकाली और हर बार आपने चेक करा कि भाई हाफ वैल्यू से अगर बड़ा हो तो उसको क्लास स्पैन ही बनाना लेकिन ए क्लास के साथ, और अगर हाफ वैल्यू से छोटा हो तो उसको स्पैन ही बनाना लेकिन क्लास बी के साथ, और लास्ट में जाके आपने उसको रख दिया। अब यहाँ जाके आप चाहो तो ये कोड देख सकते हो, वीडियो पॉज करके लिख सकते हो कोड आराम से अपने हिसाब से आप। ये रहा आपका हल्का फुल्का कोड, मैं अभी इसको बंद करूंगा और यहाँ जाके मैं लिखूंगा GSAP डॉट फ्रॉम, अब यहाँ जाके मैं सीधा डॉट ए को टारगेट करूंगा। डॉट ए मतलब जिसकी क्लास ए है, कोई वो देने की जरूरत नहीं है, या फिर चाहो तो दे भी सकते हो, ऐसा कोई मनाही भी नहीं है। एच वन के अंदर जो डॉट ए है वो टारगेट करेंगे। तो यहाँ जाके मैंने क्या लिखा फिर से देखो, GSAP डॉट फ्रॉम, और जूम कर लेता हूँ ताकि अच्छे से दिखाई दे। मैंने सबसे पहले टारगेट करा है डॉट ए को और कॉमा लगा के मैंने ओपन करा। आप चाहो तो यहाँ पर एच वन के अंदर का डॉट ए स्पेस दे देना, नहीं तो कई लोग स्पेस नहीं देंगे, गलत हो जाएगा फिर। और यहाँ जाके मैं क्या कहूँगा कि आप y से आ जाना 50 से, y से आ जाना 50 से, और यहाँ जाके मैंने कह दिया आप ड्यूरेशन ले लेना 0.6 की, और साथ में आप हल्का सा, बिल्कुल हल्का सा 0.5 का डिले भी ले लो, ठीक है जी। तो ये देखोगे ध्यान से तो सिर्फ आधे लेटर्स आ रहे हैं, ये देखो आधे लेटर्स ही आ रहे हैं सिर्फ सिर्फ, है ना। और यहाँ जाके मैंने क्या कहा, मैंने यहाँ जाके कहा है कि भाई एक एक करके ना आओ, स्टैगर के फॉर्म में आ जाओ। तो 0.15 के मैंने स्टैगर दे दिया।
एक एक कर कर आ रहे हैं, हाँ जी कोई दिक्कत नहीं है। और सेम चीज़ मैंने लगा दी ओपेसिटी के साथ। मैं थोड़ा सा इसका वो बढ़ा रहा हूँ ताकि देखने में थोड़ा सा ठीक ठाक लगे। तो ये देख सकते हो शेरियंस को जिस तरीके से आ रहा। अब ये जो ईएंस है इसको भी तो हमको ढंग से बनाना ही है ना, तो यहाँ जाके मैंने कहा कॉपी और यहाँ ले जाके मैंने कर दिया पेस्ट। अब मैं कहूँगा डॉट बी को लेके आना, सेम जो ऊपर लिखा था वही सेम animation फिर से, और मैंने यहाँ जाके स्टैगर की वैल्यू माइनस में दे दी। अब देखो क्या होगा। देखो मानो या ना मानो इफेक्ट बहुत प्यारा बना है, ठीक है ना साहब। यहाँ पर देख लो इफेक्ट बहुत प्यारा बना है। और ये रहा उसका हल्का फुल्का कोड। मैंने यहाँ जाके कहा है कि एच वन के अंदर का ए इस तरीके से एनिमेट होगा, मैंने सब चीज़ एक्सप्लेन करी दी थी डिटेल में पहले ही। और बी जो है वो इसी तरीके से एनिमेट होगा, बस उसका स्टैगर की वैल्यू माइनस में दी मैंने, समझ आ गया ना। और ए और बी को अपन ने ब्रेक द टेक्स्ट में तोड़ लिया था, ठीक है। कोड वोड में देने नहीं वाला, देख लो यहाँ पर जो लिखा है, वीडियो पॉज करके लिखो जल्दी फटाफट, तभी तो प्रैक्टिस होगी। ये रहा आपका कोड ब्रेक द टेक्स्ट का, और ये रहा आपका GSAP का animation. और हमने छोटी मोटी चीजें करके बहुत प्यारा सा, बहुत स्लीक सा animation बना लिया, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो। मुझे तो बहुत प्यारा लग रहा है। अब आप नीचे जाके कमेंट में अपने रिव्यू दे सकते हो कि आपको ये किस तरीके का लगा है। और इसी सीरीज को और अच्छे से सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, इसको Subscribe, और अगर बना लेते हो तो Instagram पे शेयर जरूर करना। मुझे सार्थक, सार्थक डॉट शर्मा और हर्ष भैया, I am Harsh Vandana Sharma, I am Harsh Vandana Sharma, I am sorry भैया, मारना मत प्लीज, ठीक है। हम दोनों को प्लीज टैग कर देना ताकि हमें पता तो चले कि आपने कुछ बनाया। और शेरियंस को टैग कर देना, शेरियंस को हमें करो ना करो, शेरियंस और इनर्शिया को टैग जरूर कर देना। और बहुत मजा आया मुझे ये बना के और आपको सिखा के, क्योंकि काफी बढ़िया बना और बनाने में मजा भी बहुत अच्छे से आया। तो जल्दी से जाके अब बना लो इसको आप लोग भी, और मिलते हैं हम अगले पार्ट में, यानी कि कल, यानी कि पार्ट 4 में। तो मिलते हैं हम लोग, bye bye, tata, see you soon. This is Sarthak Sharma signing off, और एडिटर है हमारे साथ Akarsh Vyas. Bye bye, tata, see you soon.